नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में देखने वाले छोटे से दो तीन कंपनियों के बारे में जो आगे जाके फ्यूचर में मल्टी बैगर स्टॉक बन सकते हैं। तो जो भी कंपनी है यहाँ पे तीन से चार कंपनी सेम ही सेक्टर से बिलोंग करते हैं, ऐसे कंपनियों के बारे में हम लोग बात करने वाले। तो हम लोग बात करने वाले पे Drone सेक्टर के जो भी कंपनी है यहाँ पे उनके बारे में डिस्कशन करने वाले। तो जैसे कि आप लोगों को पता रहेगा जो Drone का डिमांड है लगातार बढ़ता ही जा रहा है। इसके से आने वाले समय में Drone सेक्टर में जो भी कंपनियाँ काम कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही बड़ा फायदा होने वाला है। तो जैसे कि हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं, जो पहली कंपनी है Rattanindia Enterprises, क्या आगे जाके दो सौ रुपये के आसपास जा सकता है कि नहीं। अभी जो प्राइस है लगभग चालीस रुपये के आसपास है और दो साल के जो अंदर के रिटर्न है लगभग छः सौ परसेंट के आसपास रिटर्न है। और जो दूसरी कंपनी है यहाँ पे थोड़ी बहुत बड़ी कंपनी है, कंपनी का नाम है जेनटेक यानी Zen Technologies, इसके भी रिटर्न बहुत ही शानदार है, साढ़े चार सौ परसेंट के आसपास रिटर्न दे। और जो कंपनी तीसरी है अभी अभी मार्केट में लिस्ट हुए, यहाँ पे Droneacharya करके कंपनी यहाँ पे अब तक एक साल के अंदर के जो रिटर्न है इक्कीस परसेंट के आसपास रिटर्न दे। तो यहाँ पे आने वाले समय में जो भी Drone सेक्टर है बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस करने वाला है। उसके पीछे का रीज़न है आप लोगों को पता रहेगा, इंडियन गवर्नमेंट यहाँ पे पी एल आई स्कीम देने की कोशिश कर रही है, क्योंकि इंडिया चाहती है कि हम लोग जो बाहर से Drone इंपोर्ट कर रहे हैं इसको बंद करके जो डोमेस्टिक कंपनी इनको यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट मिलने चाहिए। इसके से जो भी Drone सेक्टर के स्टॉक है लगातार भाग रहे हैं। और जो दूसरा रीज़न है क्योंकि हर एक सेक्टर में Drone की डिमांड लगातार बढ़ती जा रही है, क्योंकि आपने देखा रहेगा एग्रीकल्चर सेक्टर या फिर फिल्म इंडस्ट्री, डिफेंस सेक्टर, जो भी प्री वेडिंग रहते हैं वहाँ पे भी Drone का इस्तेमाल किया जा रहा है। मतलब जो Drone का डिमांड है लगातार बढ़ता जा रहा है, उस हिसाब से सप्लाई हो नहीं पा रहा है। इसके से इंडियन गवर्नमेंट इस सेक्टर को बढ़ावा देने की कोशिश कर रहे हैं। आने वाले समय में इस सेक्टर में धमाका हो सकता है, लेकिन आपको टाइम देना पड़ेगा। ऐसा नहीं आज के दिन में स्टॉक खरीद आपने बाय किया और यहाँ पे कल के दिन मल्टीबैगर बन जाएगा। आपको कम से कम पाँच साल देने पड़ेंगे। वो भी क्या करना पड़ेगा, एस I P mode में पैसा लगाना पड़ेगा, धीरे धीरे करके पैसा लगाना पड़ेगा, वन टाइम पैसा लगा के नहीं चलेगा। तो अपडेट क्या है आप लोग पढ़ सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे बोला गया जो भी Drone firms eye scale quality in race to skies. तो जो भी Drone बना रहे कंपनी यहाँ पे वो क्वालिटी पे फोकस करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि डिमांड बढ़ रही है इसके चक्कर में क्या नहीं होना चाहिए, क्वालिटी यहाँ पे ख़राब नहीं होनी चाहिए, ऐसे breaking news है। तो यहाँ पे जो भी Drone कंपनी है इसका यहाँ पे फ़ायदा उठा सकते हैं और जो भी इसका क्वालिटी मेंटेन रख सकते हैं Drone का, और आने वाले समय में इंडिया को एक अच्छे लेवल पे लेके जा सकते हैं इस सेक्टर में। तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो भी इस सेक्टर में पैसा लगा रहे तो थोड़ा थोड़ा करके पैसा लगाना पड़ेगा, डायरेक्ट हेवी इन्वेस्टमेंट मत कीजिए, क्योंकि हेवी इन्वेस्टमेंट का क्या यहाँ पे लॉस हो जाएगा। अगर आपने फॉर द एग्जांपल आपके पास एक लाख रुपए और आपने जेनटेक में या फिर Droneacharya में या फिर रतन इंडिया में लगा देंगे और फॉर द एग्जांपल मार्केट किसी एक्स वाई जेड रीजन से यहाँ पे क्रैश हो जाता है, तो क्या हो जाएगा, आप टॉप लेवल पे अटक जाएंगे और वहाँ से रिकवर होने के लिए स्टॉक को आप कम से कम दो से तीन साल देने पड़ेंगे। तो कभी भी आपके पास फॉर द एग्जांपल दस हज़ार है तो पहले एक हज़ार लगाए, वापस से मार्केट क्रैश होता है, स्टॉक क्रैश हो जाएगा, वापस से एक हज़ार लगाए, ऐसे पूरी स्ट्रेटेजी के साथ पैसा लगाना चाहिए।
तो नेक्स्ट सवाल है कि जो RattanindiaEnterprises स्टॉक है क्या दो सौ रुपये के आसपास जा सकता है कि नहीं। देखिए आपको टाइम देना पड़ेगा, होने के लिए एक साल के अंदर भी दे सकता है, कभी-कभी आपको पाँच साल भी ले सकते हैं, क्योंकि पूरे मार्केट के ऊपर डिपेंड रहता है। जो एक्सटर्नल चीज़ें रहती है जैसे कि रशिया यूक्रेन का वॉर है, कोविड आया था, अभी रिसेशन चल रहा है, इस न्यूज़ के चलते क्या होता है मार्केट रुक जाता है थोड़े दिन के लिए, इसके से आपको टाइम देना पड़ेगा, कम से कम पाँच साल दीजिए कोई भी स्टॉक लेते हैं तो वहाँ पे आपको पैसा बनेगा। ये तो था आज का video Rattan India as well as जो भी Drone सेक्टर में कंपनियाँ काम कर रहे हैं उनके लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।